हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे इस चैनल पर। और इस वीडियो में आपसे बात करने जा रहे हैं बिहार इंजीनियरिंग के अलॉटमेंट लेटर के बारे में। तो आप लोगों को पता होगा अलॉटमेंट लेटर आ चुका है, वेबसाइट पर देख सकते हैं, यहाँ पर दिखा रहा होगा download provisional allotment letter of UGEAC, ठीक है, फर्स्ट राउंड रिवाइज वाला। तो यहाँ से आपको डाउनलोड करने का पता ही होगा कैसे डाउनलोड करना है, आप यहाँ पर चले जाइएगा डाउनलोड करने के लिए, ठीक है, डाउनलोड प्रोविजनल अलॉटमेंट ऑर्डर। और इसके बाद आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा और देख लेते हैं हम भी डाउनलोड करने के बाद। और फ्रेंड्स हम बात करने जा रहे हैं आप लोगों से upgradation के बारे में, ठीक है। अपग्रेड करना कितना हद तक सही रहेगा आप लोगों के लिए, ठीक है। जो आप लोगों ने ऊपर में जो आप लोगों को चॉइस फिलिंग होगा, जो कॉलेज मिला होगा उसके ऊपर में जो भी होगा, तो क्या वो सही है या फिर गलत है, ठीक है। हम पिछले साल के डेटा से भी थोड़ा सा कंपेयर कर लेंगे कि क्या अपग्रेड करना सही रहेगा या फिर नहीं। तो आइए हम इसे सबसे पहले तो ओपन करके देख लेते हैं। G X eight C two eight, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर seat allotment रिजल्ट हम देख लेते हैं सबसे पहले। तो आप देख सकते हैं कि ये जो एक दोस्त का है तो मिला हुआ एस I T Sitamarhi में सी एस, ठीक है, कंप्यूटर साइंस। तो कैटेगरी था वो था रिजर्व कैटेगरी था, ठीक है। तो हम देख लेते हैं कि लास्ट ईयर रिजर्व कैटेगरी का रैंक कितना गया था। और फ्रेंड्स सबसे पहले अगर आपको डाउनलोड करना होगा तो आपको करना होगा auto upgradation, ठीक है। बिना auto upgradation के डाउनलोड नहीं होगा, आप ट्राई कर सकते हैं। अब देखिए डाउनलोड अलॉटमेंट ऑर्डर, तो यहाँ पर शो करेगा कि काइंडली गिव auto upgradation, ठीक है। आपको यस नो करना ही होगा डाउनलोड करने से पहले। तो हम बताते हैं आपको अपग्रेड करना है या नहीं करना, ठीक है, सबसे पहले तो। और मैं अपग्रेड कर देता हूँ क्योंकि मुझे करना है, ठीक है। वजह मैं आप लोगों को इसी वीडियो में बता दूंगा। आपने देख लिया, ठीक है, कि कौन कौन सा ब्रांच है जो मिला है, सी एस ई मिला है एस I T Sitamarhi में, ठीक है। तो हम ओ टी पी आने का इंतज़ार करते हैं, तब तक देख लेते हैं कि ओ टी पी कब तक आ जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आइए देख लेते हैं सबसे पहले हम लास्ट ईयर का कुछ डेटा। तो आप फ्रेंड्स देख लीजिए सबसे पहले कि आप जो कैटेगरी रैंक था वो था आठ सौ तेईस और you are rank था तिरासी सौ अट्ठासी, ठीक है। तो हम देख लेते हैं, ये रहा लास्ट ईयर का फर्स्ट राउंड का opening closing rank S I T Sitamarhi का, ठीक है। तो हम ओ टी पी भी मंगा लेते हैं इधर से। और एस I T Sitamarhi में आप देखिए यहाँ पर सी एस है, ठीक है। हम थोड़ा सा और नीचे आ जाते हैं। अब देखिए फर्स्ट राउंड का एस I T Sitamarhi के सी एस, ठीक है। You are कितना गया एस सी कैटेगरी में छः हज़ार सात सौ ग्यारह, ठीक है। तो हर साल हमें लगा था कि ये थोड़ा सा और नीचे होगा, ठीक है, कट ऑफ और जो भी है। आप कैटेगरी वाला भी देखिएगा तो सात सौ निन्यानवे ही है, लेकिन इस बार इस भाई साहब का आठ सौ तेईस था, फिर भी मिल चुका है। और you are तिहत्तर सौ अट्ठासी था, मतलब समझ रहे हैं आप। यहाँ पर आप देखिएगा तो तिहत्तर सौ मतलब कोई छः सौ रैंक ज़्यादा है पिछले साल के कंपैरिजन में, फिर भी फर्स्ट राउंड में मिल चुका है, ठीक है। तो ये हो गया ये। उसके बाद हम बात कर लेते हैं अपग्रेड करना सही रहेगा या फिर नहीं रहेगा। हमने क्यों बोला कि अपग्रेड करना सही रहेगा कि नहीं।
ठीक है। तो I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गया हो कि पिछले साल से इस साल का कट ऑफ जो है थोड़ा सा ज़्यादा गया है, ठीक है। कट ऑफ ज़्यादा गया मतलब कि ज़्यादा रैंक वाले बच्चे भी एडमिशन ले पाए हैं इस बार, ठीक है। तो आइए यहाँ से हम इसको अभी कैंसिल कर देते हैं, ठीक है। ये अभी हमारे पास नहीं आने वाला है, जब आएगा तब हम देख लेंगे। तो ये फील्ड रिक्वायर्ड है तो हम इसे अभी कैंसिल कर देते हैं, और ये कैंसिल नहीं होगा, हमें फिर से लॉगिन करना होगा। तो चलिए, हमें ज़रूरत थी ठीक है प्रिंट फील्ड चॉइस का, तो वो हम अपने पीसी से डाउनलोड कर रखे हुए हैं, तो हम देख लेते हैं। तो आइए, ये रहा फील्ड चॉइस, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पर फील्ड चॉइस है, ठीक है। तो इनको जो भी मिला है फील्ड चॉइस में इस बार का, आप यहाँ पर देखिए पैंतीस नंबर का मिला हुआ, ठीक है। ये देखिए S I T Sitamarhi computer science engineering. तो मैंने अपग्रेड इसलिए किया है क्योंकि यहाँ पर आप इसके जस्ट ऊपर में देखिएगा तो एम आई टी मुजफ्फरपुर है, भागलपुर है, बख्तियारपुर है, ठीक है। तो हमें इतना तो पता है कि एम आई टी मुजफ्फरपुर भागलपुर नहीं मिलेगा, ओके। लेकिन जो भी कॉलेज मैंने इसके ऊपर में डाला है वो सारा का सारा टेक्यूब कॉलेज है, ठीक है। बख्तियारपुर को छोड़ के लिखा कि बख्तियारपुर का भी अच्छा खासा कट ऑफ जाता है हर साल, और इस बार भी अच्छा खासा कट ऑफ जा रहा है। तो फ्रेंड्स मैंने ऑलरेडी इसलिए कर दिया इसको अपग्रेड, ताकि जो भी होगा वो मेरे लिए फ़ायदेमंद होगा, ठीक है। जो भी कॉलेज मिलेगा इसके ऊपर में। अगर हमें सी एस ब्रांच चाहिए, आप देख सकते हैं कि सी एस मैंने ऊपर में रखा हुआ है, ठीक है, सबसे ऊपर में है। तो इतना तो गारंटी है कि ये जो सी एस है ये मुझे नहीं मिलने वाला, ठीक है। तो ये सी एस मुझे नहीं मिलने वाला। तो अगर आपको सी एस लेना होगा तो मैं बोलूँगा कि अपग्रेड ना करें, अगर ऐसा सिचुएशन आपके साथ भी होता है तो, ठीक है। ब्रांच भी ध्यान में रखना है। और ये भाई साहब को सी एस लेना था या फिर मैकेनिकल, ठीक है, दो ही ब्रांच लेना था कोई से। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसलिए अपग्रेड कर दिया इसको, ठीक है, क्योंकि सी एस नहीं मिलेगा जो ऊपर में जो भी कोर्स दिखा रहा है यहाँ पर, ठीक है, ये टॉप पर है, ठीक है। मिलना होता तो इससे नीचे वाला भी मिल सकता था, मैकेनिकल भी मैंने ऑलरेडी डाल रखा था। तो अगर अभी मैं अपग्रेड करता हूँ तो इन्हीं सारे कॉलेज में से कोई मिलेगा, ठीक है। सिविल भी नहीं मिलेगा क्योंकि सिविल भी कट ऑफ ज़्यादा जाता है। आप पीडीएफ से कंपेयर कर सकते हैं लास्ट ईयर के पीडीएफ जो भी है उन सबसे, ठीक है। इलेक्ट्रिकल मिल सकता है या फिर मैकेनिकल मिल सकता है, दो ही ब्रांच है जो इन भाई साहब को अपग्रेड करने के बाद मिल सकता है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया हो कि अपग्रेड करना कैसे है, क्या देखना है अपग्रेड करते वक्त हमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ताकि आपको फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो ये अभी ओ टी पी नहीं आया फ्रेंड्स, और आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा अपना, ठीक है। सबमिट करने के बाद आप चाहें तो नो कर दीजिएगा अगर आपको अपग्रेड नहीं कराना होगा तो। अगर आपको अपग्रेड कराना होगा तो आप येस करके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं अपना प्रिंट आउट, ठीक है।
और बाकी आपको अगर चाहिए ये कट ऑफ का लिस्ट तो मैं आपको दे दूंगा, आप हमसे मांगिएगा तो हम आपको सेंड कर देंगे, या फिर इन सब का पीडीएफ का लिंक हमको फिर शेयर करना पड़ेगा, उसके लिए हमें ये सब पीडीएफ को गूगल ड्राइव पर अपलोड करना होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो कि आप लोगों को अपग्रेड करना है या फिर नहीं, या फिर अपग्रेड करें तो कैसे अपग्रेड करें, ठीक है, किन किन बातों को ध्यान में रखना है, I hope कि आपको समझ में आ गया हो। और फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कुछ नए अपडेट के साथ, ठीक है। तब तक बने रहिए हमारे चैनल के साथ, आप चैनल को सब्सक्राइब करके, और वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।